जै महाकाल दोस्तों कैसे हैं आप लोग आसे करता हूं कि भलेचंगे हों गया मज़े में होंगे दोस्तों आज मैं आप लोग को आईने का एक प्रव्यक बताने जा रहा हूं इस उपाय से आपके घर में मधुरत आएगी धन आएगा वेभव आएगा एस्वरे आएगा काईये भी संभख हो जाएगा दोस्तों आइना सुक्र प्रदान है तो जो सुक्र है वो आपको वेभवता प्रदान करता है और सोमवार के दिन आप इस उपाई को करते हैं तो यह आपको चंद्र और सुक्र की जो यूति बनती है वो धन व्यभव लक्ष्मी योग ये बनाती है तो यह उपाय करने से आपको व्यभव प्राप्त होगा यानि आप जो चीज चाहते हैं जिस चीज की आप कामना करते हैं जितने भी आप भोतिक सुकों को देखते हैं वो सारी चीज आपको प्राप्त होगी सुन्दरता प्राप्त होगी आकर्सन प्राप्त होगा इच्छित पात्र प्राप्त होगा यदि घर में कलह रहता है तो धन और पैसा लक्षमी यह भी आपके घर में आएगी तो दोस्तों संपूर उपाय बताने से पहले में आपको बता दूं कि यदि आप हमरी चैनल में नए हैं तो हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचिंतम गृंतों में छुपे हुए कई इसे गूट रहस्य हैं जिसके बा करता हूं आइने कव उपाय के जो आपके जीवन में मीठास घोल देगा आपको व्यभवता दिलाएगा घर मकान गाड़ी बंगला दिलाएगा साथी साथ आपका बैंक बैलेंस बढ़ाएगा आपके घर में पैसे टके की इंकम आवक आय प्रिद्धी बढ़ा देगा उपा व्यक्ति को सारे ही भोतिक सुक प्राप्त होते हैं जिसमें अच्छा मकान आ जाता है अच्छे कपड़े गहने यह सारी चीज़े आ जाती है गाड़ी आ जाता है बंगला आ जाता है नोकर चाकर यह सारी चीज़ इसके साथ साथ सुक्र एक चीज और प्रदान करता है कि वह आपको सुंदर्ता प्रदान करता है आपके चहरे में आकरसन पेदा करता है और साथी साथ सुक्र आपको इच्छित पात्र प्रदान करता है आप जिस किसी व्यक्ति को चाहते हैं जिस किसी व्यक्ति के साथ अपना जीवन गुजारना चाहते हैं जिवन साथी बनाना चाहते हैं साधी ब्या करना चाहते हैं तो सुक्र के महर्बान होने से यह कारे भी हो जाता है साथ ही साथ आज सोमवार है सोमवार के दिन ये दिए आप ये कारे को प्रारंब करते हैं तो सुक्र और चंदर की यूती बनती है इससे वेभव लक्ष्मी योग बनता है इससे आपको जो कुछ चाहिए उसके साथ साथ आपको नकदी रोकड यानि जो पैसा है उसका भी आपको फायदा होता है आपकी इंकम के स्रोध बढ़ जाते हैं सोर्सिज बढ़ जाते हैं कैसे करना है यह उपाय यह मैं आपको बता जाता हूं कि सुक्रवार को जब आप रात्री को सोने के लिए जा रहे हैं जब आपने सारा ही काम कर लिया है तब आपको यह उपाय करना है जब आप सोने के लिए जा रहे हैं उस समय क्या करें अच्छे से अपने आपको तैयार क अच्छे कपड़े पहन ले सुच्छता से मुघ को साफ कर ले बाल को कंगी कर ले बहुत ही अच्छे से जैसा आपका मन चाहे इस तरह से आप तयार हो जाए परिस्थिती चाहे जैसी भी हो लेकिन जब ही आफ ये उपाय करने के लिए जाए तो आपने आपको वेल डेस्ट कर हो करके आप जो चीज बोलते हैं वो आपको दुगना मिलता है यदि आप आईने के सामने हमेशा उदास हो करके जाएंगे तो आपकी इस्तिती हमेशा बिगरती चले जाएगी तो हमेशा आईने के सामने प्रसन हो करके जाएं तो आपको प्रसनता हमेशा दुगनी मिलेगी ज और जिस चीज की आप कामना करते हैं, जो चीज आपको ऐसा लगता है कि अत्यधिक आउ सके, उस चीज के बारे में सोचें, कुछ भी कहना नहीं है, जो चीज आपको जीवन में चाहिए, उसके बारे में सोचें, जैसा कि मैंने बताया, यह उपाई से आपको भोतिक सक्व लेकिन इसके साथ यदि आपको और कोई चीज चाहिए यदि जैसे मानने जो कोई भीमारी है या यह एक सभाटए कीसी को दूर करना है या कोई छीज पानी है तो वह भी इस से आपको प्राप्थ तो मन ही मन इसको सोचे कुछ देर तक खड़े रहे ये उपाय आपको सुमवार से लेकर सुक्रवार तक करना है सुमवार के दिन प्रारम करना है सुमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार और सुक्रवार इस तरह से इस उपाय को करना है और इस उपाय को आपको छे बार करना है सोंग बार से सुक्रवार तक करेंगे एक बार फिर दोबारा से सुंग बार से लेकर के सुक्रवार तक करेंगे दो बार इस तरह से इस उपाय को आपको छे बार करना है इतना सक्तिसाली उपाय है कि आप जो कुछ चाहेंगे वो तो आपको मिलेगा ही मिलेगा साथ ही साथ मैंने जो चीजे बताई पुछ सारी चीजे आपके चेहरे में सुन्दरता बढ़ेगी आकरसन बढ़ेगा आप जिस किसी व्यक्ति को चाहते हैं वो व्यक्ति सामने से आकर आपको मिलेगा साथ ही साथ पैसा मिलेगा गाड़ी मकान मंगला ये सारी ही चीजे होने लग जाएंगी ठीक है तो चलिए दोस्तों अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहें के दीवटकास और अपने जयन में लापनुद होते रहें धन्यवाद